आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, study glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, हम बात करेंगे आ, जो Muslims हैं, they form panel in Gurugram for namaz talks. ऐसा क्यों हुआ है? चलिए सबसे पहले तो आपको बता दो कि हमारी सेल जो है वो स्टार्ट हो चुकी है, बिग दिवाली सेल। सारे Courses पे एक्स्ट्रा थर्टी परसेंट ऑफ है। ये बेहतरीन Courses हमारे आते हैं, आप इनको अवेल कर सकते हो। और ये मेरा ब्लॉगिंग चैनल है Siddhant Agnihotri के नाम से, तो आप इसको भी सब्सक्राइब करें। तो देखो, पहले तो हम देखते हैं कि ये प्रॉब्लम इशू क्या है। मुस्लिम कम्युनिटी ने इक्कीस member committee under the chairmanship of former Rajya Sabha member Mohammad Adib, Rajya Sabha member थे मोहम्मद आदीब, उनके अंडर एक कम्युनिटी, एक कम, मतलब एक कमेटी बनाई गई है इक्कीस मेंबर की। लेकिन ये बनाई क्यों गई है? ये कमेटी सरकार से बातचीत करेगी, जो भी पॉलिटिकल पार्टीज हैं उनके रिप्रेजेंटेटिव से मिलेगी। क्यों? ये चाहते हैं कि हमको पीसफुल सोल्यूशन मिले। जुम्मे को हम नमाज पढ़ते हैं, फ्राइडे को प्रेयर्स होती हैं, तो हम उसका शांतिपूर्ण सोल्यूशन चाहते हैं। देखिए, बहुत सारे राइट विंग आउटफिट्स और कुछ लोकल रेजिडेंट्स ने अभी कुछ बीते हफ्तों में जो नमाज पब्लिक प्लेसेस पे ऑफर की जाती है ना, उनके अगेंस्ट प्रोटेस्ट किया। अभी फ्राइडे को लेटेस्ट डेमोन्स्ट्रेशंस देखने को मिले। यहाँ पे govardhan puja थी और govardhan puja namaz साइट पे की गई सेक्टर ट्वेल्व में, Gurugram में। तो अब स्पीकर्स ने, जो स्पीकर्स लगे हुए थे यहां पे, ये बोला कि भाई जिनको नमाज ऑफर करनी है वो पाकिस्तान चले जाएं। ये स्पीकर से बोला गया। govardhan puja थी फ्राइडे को और उसके बाद सेक्टर ट्वेल्व में, और यहां पे स्पीकर से अनाउंसमेंट हो रहा था कि जिनको भी यहां पे नमाज पढ़नी है वो पाकिस्तान चले जाए। तो इसीलिए कमेटी बनी। तो अब यहां पे जो अल्ताफ अहमद है, मेंबर ऑफ द कमेटी, और ये Gurugram नागरिक एकता मंच के भी मेंबर हैं, ये बता रहे हैं कि कमेटी इसीलिए ही बनी है कि हम सोल्यूशन निकाल सके। जहां Gurugram के जो Muslims हैं, they are facing challenges in offering namaz. इन्होंने ये भी बोला है कि हमने इससे पहले भी सरकार को चिट्ठियां लिखी ताकि नमाज जो है हम अच्छे से कंडक्ट कर सकें, ताकि शहर में कोई भी प्रॉब्लम ना हो। तो इसीलिए हम सरकारी नुमाइंदों से मिल रहे हैं। पॉलिटिकल लीडरशिप जो है, मतलब हम उनसे मंडे से मिलना शुरू कर देंगे। और ये पांच मेंबर का डेलीगेशन जो है कमेटी का, वो Gurugram के डेप्यूटी कमिश्नर यश गर्ग के साथ बातचीत कर रहा है। तो डेलीगेशन में यही है कि कम्युनिटी मेंबर्स जो हैं, they will submit a memorandum कि साइट को रिड्यूस ना करो। देखो, दो हज़ार अठारह में ये मेमोरेंडम आया था कि नमाज साइट को रिड्यूस किया जाएगा। सैंतीस प्लेसेस, सैंतीस एग्रीड प्लेसेस थी, ठीक है। यहां बता रहे हैं कि आप साइट को रिड्यूस मत करिए, बल्कि हमको ज्यादा साइट चाहिए, ज्यादा सेक्टर्स में।
क्योंकि पिछले तीन सालों में ज्यादा मुस्लिम माइग्रेंट वर्कर जो हैं वो शहर में आ गए हैं, तो इसीलिए हमको ज्यादा जगह चाहिए, जगह कम नहीं करिए आप। सैंतीस पे से आठ साइट को ऑलरेडी हटा दिया गया है क्योंकि यहां पे लोकल्स ने ऑब्जेक्शन किया, ये चीज है। अब मेमोरेंडम में यह भी था, मुस्लिम कम्युनिटी के रिप्रेजेंटेटिव ने बोला कि भाई हम हम तैयार हैं, हम नमाज नहीं पढ़ेंगे हारमोनी के लिए, लेकिन हमको एक कोई जगह अलॉट कर दो। तो डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन ने कमेटी बनाई है कि फ्रेश साइट इनको अलॉट की जाए नमाज के लिए। अच्छा, पुलिस ने क्या बोला? पुलिस ने स्टेटमेंट इशू किया है कि जो परमिशन है for namaz at other sites could be withdrawn if local raised any objections. यानी कि सैंतीस साइट्स हैं, सैंतीस साइट्स में आठ विड्रॉ कर ली गई और अगर लोकल ऑब्जेक्ट करेंगे तो बाकी भी विड्रॉ कर ली जाएंगी, इसीलिए ही यहां पे कमेटी बनाई गई। अल्ताफ ने यह भी बोला कि हम चीफ मिनिस्टर के साथ भी मिलेंगे, मुलाकात करेंगे और हम उनसे यही अपील करेंगे कि हमको एक तो जमीन दे ताकि हम Gurugram में मस्जिद बना सकें टाउन प्लानिंग गाइडलाइंस के हिसाब से, और हम ये भी बोलना चाहेंगे कि एक्शन उनके खिलाफ लिया जाए जो कि कम्युनल हार्मनी को Gurugram में डिस्टर्ब करते हैं, ये चीज है। और यही बोला कि हम deputy chief minister Dushyant चौटा चौटाला और leader of opposition Bhupinder Singh Hooda से भी मिलना चाहते हैं। अब बाकी जो मेंबर्स ऑफ द कमेटी है वो ये आइडेंटिफाई कर रहे हैं कि आखिर हमको जमीन कहां पे मिले ताकि हम फ्राइडे प्रेयर्स ऑफर कर सकें। अब इसमें कुछ प्राइवेट इंडिविजुअल्स की जमीन है, ऑर्गेनाइजेशन की जमीन है, जिन्होंने बोला है कि हम आपको अपनी जमीन दे सकते हैं। अब जैसे ही ये लैंड अवेलेबल होगा तो कमेटी अप्रूवल लेगा सरकार से। तो अदीब ने बोला कि संविधान जो सबको राइट देता है कि अपना रिलीजन जो है वो प्रैक्टिस कर सके, लेकिन सिचुएशन थोड़ी सी खराब होती दिख रही है। फिर ये बोल रहे हैं कि हम पॉलिटिकल लीडरशिप से एंगेज होंगे ताकि सोल्यूशन मिल सके। मुफ्ती मोहम्मद सलीम कासमी में जो प्रेसिडेंट है जामियत उलेमा हिंद Gurugram के, उन्होंने ये बोला है कि हाँ, they are ready to bear the construction of cost of mosque. हम मस्जिद में जो भी आ, क्योंकि देखिए आप नमाज मस्जिद में पढ़ेंगे तो मस्जिद बना दो, लेकिन मस्जिद का बनाने का पैसा तो दे देंगे, लेकिन उसकी जमीन कहां से लोगे? तो इसीलिए हम सरकार से रिक्वेस्ट करते हैं कि हमको जमीन दे दें, ठीक है। तो यही चीज है। देखिए इसमें ऐसा है कि अब ये तो मेरे ख्याल में नहीं हो सकता कि ज्यादा Muslims आ गए तो आप हमको पब्लिक प्लेसेस पे नमाज ऑफर करने दो। मेरे ख्याल में पब्लिक प्लेसेस पे तो नमाज ऑफर नहीं की जाती है प्रेयर्स, क्योंकि ठीक है मैं उनकी भी मुश्किल समझ सकता हूँ कि उनके पास जगह नहीं है, बट इससे लोगों को भी परेशानी होती है। तो बेस्ट यही है कि आप मस्जिद बना दीजिए, वहां पे आप नमाज कर लीजिए।
और ऑलरेडी साइट्स जो है वो रिड्यूस हो रही है। अब वो सरकार का सही फैसला है एक्चुअली में, ठीक है, कि हमको जो पब्लिक साइट्स है उनको रिड्यूस करना है। तो वही है कि देखिए शांति भंग नहीं होनी चाहिए। ये बोलना ना हर किसी को पाकिस्तान चले जाओ, ये बहुत गलत है, ठीक है। देखिए जो गलत कर रहा है, अब जैसे जिन्होंने पाकिस्तान की जीत पे पटाखे फोड़े उनको तो बिल्कुल पाकिस्तान भेजना था, उनको तो बिल्कुल पाकिस्तान भेजना था, उनको तो बिल्कुल जायज है पाकिस्तान चले जाओ। लेकिन हर बात पे पाकिस्तान चले जाओ, अगर मान लीजिए कोई इंसान सरकार की नीतियों से सहमत नहीं तो पाकिस्तान चले जाओ, ये गलत है, ये बहुत ही गलत है। तो इससे हमको बचना चाहिए। बाकी भाई हम देश है हमारा और हम सब अमन चैन से ही रहे, सब मिल के रहें तो अच्छा है। तो अब देखते हैं फिलहाल क्या है, ये हार्मनी बनी रहनी चाहिए। लेकिन वही है कि अब देखिए यही जो इनका स्टेटमेंट था ये मुझे थोड़ा सा सही नहीं लगा कि तीन साल में मुस्लिम माइग्रेंट वर्कर ज़्यादा आ गए हैं तो हमको ज़्यादा प्लेसेस चाहिए। ये तो सही नहीं है ना, क्योंकि वो तो पब्लिक प्लेसेस तो लिमिटेड है, हम वो ये थोड़ी ना है कि इतने लोग आ गए हैं तो हम आपको प्लेस दे देंगे। फिलहाल कमेटी बैठाई गई है और जो कमेटी बैठाई गई है वही फैसला लेगी, सरकार से मिलेंगे। अब देखिए सरकार को हम सबसे ज़्यादा पता है, जो एडमिनिस्ट्रेटर्स है, जो ब्यूरोक्रेट्स हैं, उनको ज़्यादा पता है। अब वो जो फैसला लेंगे जो भी होगा हम आपको बताएंगे। फिलहाल ये इशू था, टाइम्स ऑफ इंडिया की ये खबर है। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। इधर से Siddhant Agnihotri साइनिंग ऑफ।